सब्सक्राइब करें हमारे चानल टेक्नालोजी वेब को लेटिस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि आप किसी भी शोचल मीडिया के लिए एक अच्छा थम्नेल कैसे बना सकते हैं अपने मोबाइल से जिसके लिए आपको सबसे पहले आपके प्ले स्टोर या एप स्टोर से थम्नेल मेकर डाउनलोड करना है जैसे आपको टेक्स्टॉप पे दिख रहा होगा एप अन करते ही आपके सामने make thumbnail और readymade thumbnail का option आता है तो सबसे पहले हम चलते है readymade thumbnail के उपर जैसे ही आप हो thumbnail के उपर click करेंगे आपके सामने different social media का नाम आएगा आपको कौन से social media के लिए thumbnail ready करना है simply आप choose कर लीजिए अभी जैसे कि मैंने YouTube select किया है जैसे ही आप select कर लेंगे तो उसके अंदर जितने भी category है सारे category के जो pre-loaded या pre-defined template बने हुए है वो आप choose कर सकते है जैसे कि मैंने अभी एक ये choose कर लिया है ये choose करने के बाद आप इस thumbnail को edit कर सकते है आप इस thumbnail के अंदर आप font change कर सकते है आप text को edit कर सकते है font का size बड़ा छोटा कर सकते है different color चूज कर सकते है font का transparency सेट कर सकते है और multiple option आपको मिल जाएंगे आपको चाहिए तो इस font के अंदर आप अपना image भी कुछ higher कर सकते है अगर करना है तो निच्छे आपको बहुत सारे multiple option मिल जाएंगे यह pre-loaded thumbnail को edit करने के लिए तो आप उस menu को choose करके आप अपने accordingly यह customize कर सकते है इस thumbnail को जैसा आप अपने desktop पे देख पारे रहेंगे मैंने text का color change कर दिया है कुछ font बड़ा छोटा कर दिया है और मेरा thumbnail मैंने ready कर लिया है जैसे ही आपका thumbnail ready हो जाता है उसके बाद आपको left hand corner में एक option मिलता है download का जहां से आप अपने thumbnail का preview भी देख सकते है और download भी कर सकते है चलिए अप चलते हम create thumbnail के इधर जैसे ही आप create thumbnail पे click करेंगे आपके सामने multiple option आ जाएगा again आप इसमें से आपको pre-defined कुछ background image मिलेंगे अगर आपको चाहिए तो आप उसमें से भी image को choose कर सकते है या फिर आपके सामने आपके gallery के अंदर कोई photo है तो आप उसको भी thumbnail का background बना सकते है या फिर live picture क्लिक करके आप बना सकते है thumbnail या फिर आपको से background में simple color चाहिए तो इसके लिए color का option है जैसे आप screen पे देख रहे हैं इसमें से आप कोई भी color choose कर सकते है चलिए मैंने एक color choose कर लिया है जैसे ही आप choose करते है आपके सामने एक screen आता है जिसमें पूछा जाता है जो आपको ये thumbnail क्यों से social media के लिए बनाना है सब का different resolution है आप choose कर लिजिए मैंने अभी thumbnail के लिए YouTube select किया है जैसे आप YouTube select करेंगे आपके सामने ओ resolution में ओ color का background आ गया अभी आप इसके ओपर text add कर सकते हैं नीचे text का option दिया हुआ है text add कर सकते हैं आपको जो लिखना है लिख सकते हैं और उसके बाद इसका font बड़ा छोटा कर सकते हैं different आपको font select कर सकते हैं और different color दे सकते हैं shadow select कर सकते हैं कुछ predefined filter भी दिये हुए हैं तो अगर आपको चाहिए तो आप filter का भी use कर सकते हैं stickers है इसके अंदर already बने हुए जिसका भी इस्तमाल आप अपने thumbnail में कर सकते हैं जैसे कि आप screen पर देख पा रहे हैं जी अगर आपको चाहिए तो आप अपने background में या फिर अपने thumbnail में अपने कुछ pictures आड़ करने हैं तो उसका भी option आपको इसके अंदर मिल जाता है और जैसे ही आपका complete thumbnail ready हो जाए आपको right hand side में एक download का option मिलता है जिसके उपर click करके आप अपने thumbnail का preview देख सकते हैं और download भी कर सकते हैं अगर आपको ये video पसंद आया हो तो like और subscribe करना ना भूले Thank you